Hello everyone, मेरा नाम Shourya Kant Sahu है और मैं आज आया हूँ इंडिया के one and only badminton showroom में, जहाँ badminton showroom के अंदर एक बैडमिंटन कोर्ट है। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ का लोकेशन बता देता हूँ। तो ये प्रेजेंट है J P Nagar seventh phase Brigade Millennium Bangalore Karnataka में। तो चलिए हम अंदर जाके देखते हैं। एंटर करोगे तो आपको सामने ही एक बैडमिंटन कोर्ट नज़र आएगा, ठीक है। तो गाइज ये जो बैडमिंटन को जो बैडमिंटन मैट लगा है वो लिनिंग का है और उसके बाद नीचे वुडन फ्लोरिंग हुई है। तो गाइज मैं सबसे पहले आपको पूरे शोरूम का एक व्यू दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर एक एक सेक्शन को फिर हम डिटेल में जानेंगे। सो गाइज यहाँ आप जितने सारे रैकेट देख रहे हैं वो सब टेस्ट एंड ट्रायल के लिए। तो गाइज जब हम रैकेट लेने जाते हैं तो हम उसे पकड़ते हैं और फील करते हैं, उसके बाद लेते हैं। लेकिन यहाँ मुझे ये बात अच्छी लगी कि यहाँ आप कोई भी रैकेट से खेल सकते हो जो आपको पसंद है, उसके बाद फिर आप ले सकते हो। क्योंकि जब हम बैडमिंटन रैकेट के साथ खेलते हैं तो हमको पता लगता है कि वो हमारे गेम स्टाइल के लिए ठीक है कि नहीं, वो हमें कंफर्टेबल है कि नहीं जब हम शटल को हिट कर रहे हैं। तो ये मुझे यहाँ बात अच्छी लगी। और यहाँ एक और देखने वाली बात क्या है कि यहाँ हर एक रैकेट में एक ग्रिप लगा है, साथ ही साथ यहाँ अच्छी टेंशन भी है उसकी। तो आ, तो आप यहाँ ऐसे टेस्ट एंड ट्रायल कर सकते हैं। सो गाइज आपको यहाँ सभी वैरायटी के बैडमिंटन किट बैग देखने को मिल जाएंगे। स्टार्टिंग प्राइस है फाइव हंड्रेड से टेन थाउजेंड रुपीज़ से। तो आपको यहाँ शोल्डर वाले स्ट्रैप मिल जाएंगे, हाथ वाले मिल जाएंगे, सभी वैरायटी के। और जो आप ये पिंक वाली देख रहे हो वो पी वी सिंधु इस्तेमाल करती थी, तो ये जो पिंक कलर का आप देख सकते हैं। सो गाइज आपको यहाँ लीनिंग के सारे सीरीज़ के रैकेट देखने को मिल जाएंगे। वो हो गया लीनिंग जी फोर्स हो गया, जी फोर्स सुपर लाइट हो गया, विंड लाइट हो गया, एयर फोर्स हो गया, turbo charge, three D calibre, Aeronaut, सब सीरीज़ के रैकेट देखने को मिल जाएंगे। और ये सब सा, सारे रैकेट एक एक पीस वहाँ भी है, क्योंकि जब आप टेस्ट एंड ट्रायल करेंगे तो आप वहाँ से ईजिली आप अपने लिए जो रैकेट आपको पसंद है वो ईजिली आप ले सकते हैं। तो गाइज मैं एक दो आपको रैकेट दिखा देता हूँ जो लाइक पी वी सिंधु यूज़ करती है। ये है ये टर्बो चार्ज सेवन T five D ये यूज़ करती है एंड वो श्रीकांत यूज़ करते हैं like tectonic this one. तो गाइस ये पूरा शू का सेक्शन है। जैसे कि पता है आपको बैडमिंटन में नॉन मार्किंग शू पहनना बहुत ज़रूरी है, तो यहाँ आपको बैडमिंटन शू मिल जाएगा, उसका रेंज होगा एटीन हंड्रेड से लेकर टेन थाउजेंड रुपीज़ तक आपको मिल जाएगा, ठीक है। और जैसे कि आपको पता है कि बैडमिंटन में फिजिकल फिटनेस भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे एंड्योरेंस हो गया, रनिंग हो गया, स्प्रिंट हो गया, तो आपको यहाँ वैसे टाइप के भी शू ईजिली अवेलेबल है। सो गाइज ये सेक्शन में आपको sports T shirt and shirts मिल जाएंगे। सो गाइज ये जो दो सेक्शन है वो एक्सक्लूसिव खाली ये स्टोर में मिलेंगे और बाकी ये सब नॉर्मल ऑनलाइन भी ईजिली मिल जाते हैं, ठीक है। तो आ, ये जो आ, जितने भी ये सब बने हैं वो पॉलिस्टर से बने हैं और काफ़ी लाइट वेट है और हेल्प करते हैं हमारे स्वेट्स को, आ, जितना भी हमारा पसीना निकलता है वो बहुत जल्दी सोख लेता है, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं यहाँ, हमको यहाँ ट्रैक सूट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बहुत सारे वेराइटी एंड कलर्स के आ, आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ टाइट्स भी है और साथ ही साथ यहाँ लड़कियों के लिए भी बहुत अच्छे अच्छे कपड़े मेरे को देखने को मिल जा रहे हैं, skirts and all. So guys यहाँ आपको नी कैप, एंकल कैप आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको कभी कभार पेन इन होता होगा तो आप यूज़ करते होगे या आप देखे होगे, ठीक है। साथ ही साथ आपको शूज़ इंसोल भी देखने को मिल जाएगा। और गाइज़ ये है शटल फीडिंग मशीन, तो इसमें कम से कम चार सौ से पाँच सौ शटल आ जाती है, तो हम एक, एक तरह से इसे मल्टी शटल ट्रेनिंग के टाइम भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या है कि शटल यहाँ एक एक करके यहाँ से गिरती है, फिर आप शटल को हिट करते हैं। तो इसमें गाइज़ श्रीकांत किताम्बी का सिग्नेचर भी आप देख सकते हैं। ओके, ये बैडमिंटन स्ट्रिंगिंग एरिया और आपको यहाँ वैरायटी वैरायटी स्ट्रिंग मिल जाएगी लीनिंग की तरफ से, Li-Ning number seven, number seven boost, five three one one का बूस्ट, तो सारी स्ट्रिंग देखने को मिल जाएगी। और जैसे जब हमारे बैडमिंटन रैकेट का स्ट्रिंग टूट जाता है, ठीक है, तो सबसे पहले हम उसे हाथ से ये भैया गूंथते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर इस मशीन से उसको टाइट करते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपके रैकेट में कितना टेंशन है और आपको कितना टेंशन लगाना है, तो उसके हिसाब से ये भैया फिर टाइट करते हैं। तो मैं आपको एक बार क्लोज व्यू भी दिखा देता हूँ। सो गाइज आपको यहाँ वैरायटी ऑफ ग्रिप देखने को मिल जाएगी, almost ten to twelve grip इनके पास वैरायटी है, मैंने पूछा था तो इन्होंने बताया। और इन्होंने यहाँ एक क्या किया है कि ये बात मुझे अच्छी लगी कि इन्होंने कम से कम ये दस रैकेट और दसों में अलग अलग ग्रिप है, जिन जितनी इनके पास ग्रिप है उन्होंने लगाया है। तो गाइज अगर आपको अगर आप ग्रिप चेंज कर रहे हो, ठीक है अपना, तो तो यहाँ आप ट्राई कर सकते हो, आप पकड़ के फील कर सकते हो कि आपके लिए कौन सा ग्रिप बेटर है। सो, ये है शटल कॉक एरिया, तो आपको यहाँ दोनों मिल जाएगी, nylon shuttle and feather shuttle दोनों। तो नायलॉन शटल में आपको ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप बोल्ट और फेदर शटल की बात करूँ तो चैम्प मिल जाएगी, स्ट्राइक मिल जाएगी, एच जी गोल्ड एंड और भी वैरायटी आप देख सकते हैं।
सो गाइज ये जो रैकेट देख लो, स्पेशली इस बॉक्स में रखा था तो मैंने रिक्वेस्ट करके वो हटवाया है, तो उन्होंने हटा भी दिया है। तो गाइज मैं ये रैकेट के बारे में बताता हूँ। तो गाइज ये special limited edition badminton racket है। इसका मॉडल का नाम है लीनिंग का एरोनॉट नाइन थाउजेंड आई। तो गाइज ये आ, दुनिया में खाली पाँच सौ पीस बना है, ठीक है। उसमें से बीस पीस खाली इंडिया में अवेलेबल है, वो भी this showroom में। तो गाइज इसकी प्राइस की बात करूँ तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी से ट्वेंटी टू थाउजेंड के बीच में आपको ये मिल जाएगा। तो गाइज इसमें एक और देखने वाली चीज़ है कि इसके इस एरिया में आपको यहाँ मिल जाएगा, जिसका सीरियल नंबर लिखा है जैसे टू थर्टी सेवन, आप जैसे देख सकते हो। सो गाइज यहाँ आपको प्लेयर्स की कुछ जर्सी देखने को मिल जाएगी। तो ये है गिंटिंग इंडोनेशिया से उनकी जर्सी है, उनका रैकेट। चैन लॉन्ग चाइना से, किदाम्बी श्रीकांत इंडिया से and P V Sindhu from India से। तो इन्होंने यहाँ, वो जब यहाँ आई थी तो उन्होंने ये किट बैग में सिग्नेचर भी किया था, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये है सब उनकी जर्सीज एंड ऑल। तो गाइज अब हम बैडमिंटन कोर्ट में थोड़ा खेल के बताते हैं। सो गाइज मैं अभी ट्रायल के लिए यूज़ कर रहा हूँ ये लीनिंग का टेक्टोनिक सेवन ड्राइव। तो चलिए मैं आपको एक दो शॉट मार के बताता हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। सो गाइस बहुत लोग आते हैं लेकिन वीडियो देख के चले जाते हैं एंड सब्सक्राइब एंड लाइक नहीं करते, तो लाइक तो बनता है, सब्सक्राइब भी बनता है।